पटना में 23 जुनकों विपक्षी दलों की बैटक के बाद यूपी में फूट के साथ नए गडबंदन के संकेत बन रहे हैं अकिलेश यादव के अलावा कोई भी मुख्य विपक्षी दलों की एकता पर सवाल उठाए तो वहीं रालोत और सुभा सपाज जैसी पार्टियों ने इस गडबंदन में न शामिल होने के बहाने भी बताए फिलहाल मुझूदा हालात में यूपी में बक्षी दलों के गडबंदन में दरार के संकेत साफ नजर आ रहे हैं राहूल और अकिले श्यादों की पटना में मुलाकात के बाद चर्चा ये भी शुरू हो गई है क्या 2017 की तरह सपाज एक बार फिर कॉंगर्स के साथ हाथ मिलाईगी फिलहाल बसपा यूपी में अकिले चुनाव लड़ेगी वहीं दूसरी तरफ पश्चिमी यूपी में चुनावी जमीन तियार करने में जूटी आर एलडी कॉंगर्स के साथ मिलकर यूपी में नए कड़ बंदन भी बना सकती है इसकी साथ बनने नहीं राज आमा टीवी के साथ धन्यवाद